हम एक ऐसे अपिक पे डिसकस करने जा रहा है जिससे आने वाले नीट एक्जाम में या बोर्ड एक्जाम में क्वेस्चन करना निस्चित है एक क्वेस्चन करना निस्चित है एक्वस्चन करना निस्चित है को चलिए दोस्तों देखते हैं Equality Year of Act 1927, Forest Act 27 को उल्टा कर दे, 1972 Wild Life Act, 1963 IUCN Red List System was initiated, 1968 Insecticide Act, 1974 24 यदि आपको यह याद ना रहे, 74 तो देखिए, एक वो फिक्स, डीकेट्स को तो आप याद रखी सकते हैं, कि 70 से 80 के बीच, अब देखिए, डवलू कैसे लिखते हैं, 1, 2, 3, 4 यान कि 1974 में, Water Prevention and Control of Possession Act and इसी यर आया था Chipko Movement 1980 Joint Forest Management 1981 Air में देखिए ICO1 मानी है 1981 Air Prevention and Control of Pollution Act 1986 6 देखिए E को आप जब यह पुरा कम्प्लीट करेंगे तो यह 6 हो जाएगा 1986 Environment Protection Act and Biosphere Reserve Project 1987 Montreal Protocol Canada Effective in 1989 on ozone depletion and this year noise includes as an air pollutant Air Pollution Act में क्या हुआ था, amendment हुआ था 1987 में और noise को इंक्लूड किया गया था, as air pollutant 1988 National Forest Policy 1992 Convention on Biological Diversity The Earth Summit held in Rio, Brazil 1997 Kyoto Protocol Japan and 2002 World Summit on Sustainable Development held in Johannesburg, South Africa तो फ्रेंड यह जो अभी एक page मैंने डिसकस किया प्रूर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक मेरा यह वीडियो पहुँश सके और यह चैनल ग्रो कर सके ताकि मुझे ज्यादा से ज्यादा और अच्छे quality का वीडियो बनाने का इक्षा हो और मैं इसे आप आप लोग के सामने लाओं फ्रेंड आपके यदि कोई suggestion हो आपका यदि कोई question हो आपको यदि कहीं पे किसी page पे कुछ गल्पी मिले तो आप comment box में comment जरूर करें इससे मैं उसे सुधारूंगा और आपके जो question होंगे उनका मैं जवाब वीडियो बना कर दूँगा तो दोस्तों प्यारी करते रहिए पढ़ते रहिए और आने वाले neat exam और board exam में हमारे बनाये हुए वीडियो से आप लाव लेते रहिए तो दोस्तों देखते रहिए हमारे वीडियो को आने वाले दिनों में मैं genetics पे ecology पे नए वीडियो को लेकर आओंगा आपके लिए to those two, all the best for incoming NEET and POWARD exam, all the best.